हेलो दोस्तों, welcome to Civilmantraa. आज का दोस्तों जो हमारा टॉपिक है वह है port timing diagram. इसके पहले दोस्तों ऑलरेडी मैंने डिस्कस किया है कि valve timing diagram क्या होता है इन फोर स्ट्रोक के लिए। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है दोस्तों तो जरूर देख लें। फिलहाल आज दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे two strok engine के बारे में कि two strok engine क्या होता है। ये ऑलरेडी मैंने डिस्कस किया हुआ है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है दोस्तों तो जरूर देख लें, लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। फिलहाल हम बात करेंगे यहाँ टू स्ट्रोक की, अब वो भी किसकी, वाल्व यानी port timing diagram की। Port timing diagram इसलिए यहाँ क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ जो हम टू स्ट्रोक में यूज करते हैं दोस्तों वो हम पोर्ट का यूज करते हैं, और इन फोर स्ट्रोक में हम क्या यूज करते हैं, वाल्व का यूज करते हैं, इसलिए हम इसको कह देते हैं port timing diagram. अब आते हैं, डिस्कस करते हैं कैसे हमारा ड्रा होगा ये डायग्राम। देखो दोस्तों ये मैंने ड्रा किया, पहले मैं थोड़ा डिस्कस कर लेता हूं जो हमारे चारों साइकिल कौन कौन से होते हैं ताकि आपको डिटेल्स समझ में आए। जो हमारा साइकिल होता है वो हमारा क्या होता है, सक्शन होता है। फर्स्ट हमारा क्या होता है, सक्शन स्ट्रोक होता है। उसके बाद हमारा क्या होता है, कंप्रेशन होता है। क्या होता है, कंप्रेशन होता है। फिर इसके बाद हमारा क्या होता है, एक्सपेंशन होता है, या फिर इसे वर्किंग स्ट्रोक कहते हैं, पावर स्ट्रोक भी कहते हैं। और लास्ट हमारा क्या होता है, एग्जॉस्ट होता है। ठीक है, ये हमारे साइकिल होते हैं। अब हम बेसिक टू स्ट्रोक में क्या करते हैं, ये तो हमारा फोर स्ट्रोक की कंडीशन में, two strok कंडीशन में क्या होता है, ये हमारा दो दो साइकिल क्या होता है एक साथ हो जाते हैं, और हमारा वन वन रिवोल्यूशन में ही पूरी हमारी जो कंप्लीट साइकिल है वो हमारी पूरी हो जाती है। ये ऑलरेडी मैंने डिटेल्स डिस्कस किया हुआ है, आप देख सकते हैं। फिलहाल बात करते हैं port timing diagram की। मैं यहां बात करूंगा एक्सपेंशन से स्टार्ट करूंगा साइकिल को, और एग्जॉस्ट से फिर हम कंप्रेशन में आएंगे, फिर क्या आएंगे, सक्शन में आएंगे, ताकि आपको इजीली समझ में आए, क्योंकि ये हमारे स्ट्रोक क्या है, two strok engine है। ओके, अब बात करते हैं एक्सपेंशन की कंडीशन के लिए। यहां हमारा क्या होता है, टीडीसी होता है, टॉप डेड सेंटर। यहां होता है हमारा बीडीसी, बॉटम डेड सेंटर। अब देखो, अब हम बात करते हैं, पहले आप थोड़ा सा याद करो कि हमारी एक्सपेंशन की कंडीशन में होता क्या था। देखो थोड़ा सा मैं सिलेंडर को ड्रा करता हूं, एक्सपेंशन की कंडीशन ऐसी होती थी। अब हमारा कैसा मूव कर रहा है, टीडीसी से बीडीसी। जब हमारा पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की तरफ जाएगा, आएगा, जाएगा नीचे की ओर, इस कंडीशन में क्या होगी, ये वाल्व अभी क्या रहेगी, ओपन रहेगी, और हमारा जो ये रहेगा यानी जो हमारा इनलेट है, इनलेट क्या रहेगा, क्लोज रहेगा, और जो हमारा एग्जॉस्ट वाला है वह क्या रहेगा, ओपन हो जाएगा। और हमारा जो ट्रांसफर है, ये हमारा जो ट्रांसफर पोर्ट है, सॉरी यहाँ वाल्व नहीं पोर्ट की बात करते हैं, ये हमारा नीचे जैसे आएगा, ये हमारा नीचे आएगा, ये ओपन हो जाएगा, और हमारा ट्रांसफर पोर्ट भी क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। ये कंडीशन होती है हमारी, किस कंडीशन, एक्सपेंशन की कंडीशन में। सपोज that मैंने मान लिया जो हमारा साइकिल स्टार्ट हुआ ऐसे, चलो फ्यूल मैंने मान लिया इस कंडीशन में हमारी या इस कंडीशन में यहाँ हमारा फ्यूल क्या इंजेक्ट है ऑलरेडी, फ्यूल हमारे क्या है यहाँ सप्लाई हो चुका है, फ्यूल सप्लाई होगा तभी दोस्तों साइकिल चलेगा, ठीक है। फ्यूल हमारा इस स्टार्ट हुआ, यह हमारा क्या हुआ साइकिल स्टार्ट होने लगा। ये साइकिल जैसे जैसे स्टार्ट हुआ, मैंने मान लिया अभी यहाँ हमारा पूरी साइकिल मैंने दिखा दी ऐसे ही, ये, ये साइकिल स्टार्ट हुई। अब देखो जब ये हमारा टीडीसी से बीडीसी की तरफ मूव कर रहा है, मूव कर रहा है, मूव कर रहा है, मूव कर रहा है, एग्जॉस्ट पोर्ट क्या हुआ ओपन हो गया। एग्जॉस्ट पोर्ट क्या हुआ नियर अबाउट 60 डिग्री पे, नियर अबाउट मैंने मान लिया ये मेरा, ये मैंने ऐसे ड्रा कर दिया, ये नियर अबाउट 60 डिग्री पे, ये नियर अबाउट 60 डिग्री पे, इस कंडीशन से 60 डिग्री पे जो हमारा क्या है एग्जॉस्ट पोर्ट है वो हमारा क्या हो जाता है ओपन हो जाता है। जब एग्जॉस्ट पोर्ट ऊपर होगा और थोड़ा नीचे आएगा तभी तो ट्रांसफर पोर्ट ओपन होगा। तो हमारा और नीचे जब आता है नियर अबाउट, अ, ये बात करें 45 पे, ये क्या हो जाता है ट्रांसफर पोर्ट भी ओपन हो जाता है ऐसे, ये लो 45 पे ये हमारा क्या हो जाता है जो हमारा ट्रांसफर पोर्ट होता है ओपन हो जाता है। ओके, यहां तक हमारी साइकिल पूरी हुई, हो गई, ये लो हो गया। अब यहीं से क्या हो जाता है एग्जॉस्ट, एग्जॉस्ट की हमारी जो साइकिल है वो चलने लगती है। सपोज that मैंने अभी मान लिया हमारी साइकिल क्या हुई एग्जॉस्ट की स्टार्ट हो गई, ये देखो देखो, देखो ये हमारी साइकिल क्या हो जाता है एग्जॉस्ट स्टार्ट हो जाता है। अब एग्जॉस्ट कंडीशन में क्या होता है, अब देखो दोस्तों एग्जॉस्ट की कंडीशन में क्या होगा, ये हमारा जो सिलेंडर फिर ऊपर की ओर जाएगा। जब ये ऊपर की ओर जाएगा, ये वाला जो हमारा इनलेट पोर्ट है, इनलेट पोर्ट है वो हमारा क्या हो गया, यानी ये, हाँ जो हमारा इनलेट पोर्ट है वो हमारा क्या हो गया ओपन हो गया, ओपन हो जाएगा ना यहाँ से, और ट्रांसफर पोर्ट यहीं से हमारा ओपन हो गया। जब ये ट्रांसफर पोर्ट ओपन हो चुका है, अब ये धीरे धीरे क्या हो रहा है ऊपर की ओर जा रहा है। जब ये ऊपर की ओर जाएगा ट्रांसफर पोर्ट क्या हुआ इस कंडीशन के लिए, और ये जो हमारा एग्जॉस्ट पोर्ट है पूरी तरीके से हमारा क्या हो गया क्लोज हो गया, हो गया ना, क्योंकि ट्रांसफर पोर्ट अभी ओपन है। तो मैंने मान लिया ये हमारी साइकिल क्या है इस तरीके से घूमती है, देखो नियर अबाउट ये हमारा 45 पे ही, 45 पे ये लो 45, ये भी हमारा क्या था 45 चलता है, ये लो 45 पे ये हमारा क्या हो जाता है ट्रांसफर पोर्ट क्या हो जाता है पूरी तरीके से क्लोज हो जाता है। ट्रांसफर पोर्ट क्या था ओपन था, साइकिल स्टार्ट हुई, साइकिल स्टार्ट हुई फिर ऊपर की ओर जाएगी, ये क्या हो जाएगा फिर से हमारा क्या हो जाएगा क्लोज हो जाएगा। जब ये क्लोज होगा तभी तो इनलेट पोर्ट ओपन होगा। अभी ये मैं क्या एग्जॉस्ट पोर्ट भी हमारा क्या हो जाता है क्लोज हो जाता है। कि जो हमारा एग्जॉस्ट पोर्ट क्लोज होता है वह नियर अबाउट 60 डिग्री पे क्लोज होता है। ओके, ये क्या हो जाता है 60 डिग्री पे हमारा क्या हो जाता है, या 60 डिग्री पे जो हमारा एग्जॉस्ट पोर्ट है वह हमारा क्या हो जाता है क्लोज हो जाता है। जो हमारा ये प्रोसेस होता है, ये जो हमारा बीच का प्रोसेस है ट्रांसफर पोर्ट से जो हमारी गैस निकलती है, इसे हम कहते हैं स्केवेंजिंग प्रोसेस। ओके, इसे हम क्या कहते हैं स्केवेंजिंग प्रोसेस ही कहते हैं, ठीक है। फिर हमारी साइकिल क्या है, दोनों हमारी साइकिल पूरी हो गई। देखो एग्जॉस्ट हमारा ये क्या से स्टार्ट हो गया, एग्जॉस्ट हो गया, ये हमारी क्या हो गई फ्यूल यहाँ क्या था, ये हमारा एक्सपेंशन प्रोसेस था, ये हमारा एक्सपेंशन भी यहाँ से स्टार्ट हो गया। अब क्या होगा, हमारा कंप्रेशन स्टार्ट होता है यहाँ से, फिर क्या कंप्रेशन और सक्शन चलता है। ये मैंने पूरी साइकिल अभी आपको ऐसे दिखा दी, फिर समझाता हूं। देखो ये है, यहां से हमारा क्या हुआ, साइकिल क्या हुआ, कंप्रेस होने लगा। अब जब कंप्रेस होगा, कंप्रेस किस कंडीशन में होता है, जब मेरा साइकिल ऊपर जाता है, ऊपर जाने लगा, देखो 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 जा रहा है जा रहा है जा रहा है। अब ये जैसे ही जाता है, जब ये जाता है फ्यूल क्या हो जाता है, यहाँ सप्लाई होता है, फिर से फिर से जाता है, फ्यूल हमारा क्या होता है, सप्लाई हो जाता है। और लेकिन ये बिफोर टेन डिग्री हमारा क्या हो जाता है, स्पार्क प्रोड्यूस हो जाता है, स्पार्क है ये, फिर हमारा जो फ्यूल है पूरा सप्लाई हो जाता है, हमारा कंप्रेशन स्टार्ट हो जाता है। फिर यहीं से हमारी क्या हो जाती है, एयर सक होने लगती है, फ्यूल हमारा आने लगता है और हमारा सक्शन फिर से स्टार्ट हो जाता है। इस तरीके से दोस्तों हमारी कंटिन्यू हमारी साइकिल क्या है, वर्क करती है। ओके, ये हमारा पंद्रह डिग्री पहले ही हो जाता है। ओके, तो ये हमारा हो गया port timing diagram. अगर आपको दोस्तों समझ में आया कि port timing diagram क्या होता है, हम कैसे ड्रा करते हैं, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।